तो पहले विग की तरह सेलिब्रिटी क्रिकेट लिग का दूसरा विग भी काफी दमाकेदार रहा जहाँ पर रविवार को खेले गए दो मेचों के बाद पॉइंच टेबल में काफी बड़ा उलट फेर हुआ है रही वगर को पहले मुकाबले में जहां करणाठा पॉल्डोजर्स ने राजियू के सांधार प्रदसं की वज़े से केला के खिलाब आँट विक्तो से जीता सील की तो यहीं दूसरे मुकाबले में मुंबा हिरोज ने सांदर वापसी की और पंजाब के खिलाब 22 रनों से जीता सिल की तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको रईवार को खेले गए दो मेचों के बाद सेलेब्रिटी क्रिकेट लिक का लेटेस्ट पॉइच्टेबल बताने वाले हैं जानता हूँ वीडियो थोड़ी लेट हो गई क्यूंकि इंडिया उस्टेलिया थर्ड टेस्ट के वीडियो पर काम चल रहा था वीडियो चैनल पर आचुकी है अपने ना देखाओ तो जलू से देख लिजेगा इस वीडियो में लाश्ट तक बने रहीगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जलू प्रेस कर दीजेगा तो चलिए हम एक बार पूरे पॉइंच टेबल पर नजर डाल लेते हैं तो उस्तो पॉइंच टेबल में अभी भी नंबर एक पर बनी हुई है तेलगू वर्यर्स की टीम दो मेचो में दो जीत 4 पॉइंट और 2.229 का नेटरनेट है नबर 2 पर करनाटा का बुल्डोजर्स की टीम पॉच चुकी है दो मेचो में अपरा जीत है 4 पॉइंट से और 1.871 का नेटरनेट है नबर 3 पर बोचपुरी दबंस की टीम है जो कि करनाटा का के बेहतर नेटरनेट की वज़े से बोचपुरी की टीम नबर 3 पर खिसक चुकी है जो कि 2 मेचो में उनके भी 4 पॉइंट से और 1.568 का नेटरनेट है नबर 4 पर चनले डीनोस की टीम है दो मेचो में एक जीत एक आर 2 पॉइंट और 1.34 का नेटरनेट है नबर 5 पर पहुच चुकी है मुबई हिरोस की टीम दो मेच में एक जीत मिली है दो पॉइंट से और नेटरनेट हला कि उनका अभी भी माइनस में है जो कि माइनस 1.591 का है नबर 6 पर पंजाब दे सेर है अभी तक उनका खाता नहीं खुला है और नेटरनेट यहाँ पर CCL का लेटेस पॉइंट टेबल है आपको क्या लगता है कौन सी चार टीम है जो है प्लेउप्स के लिए क्वालिफाइ करेगी कोमें जरू से बताएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन को प्रेस कर द बाइ